बीते कुछ दिनों से बॉलीवुड के mega star amitabh bachchan social media पर कुछ ऐसे पोस्ट रीट्वीट कर रहे हैं जिसके बाद बिग बी को जमकर ट्रोल किया जा रहा है। अब एक बार फिर से कुछ ऐसा ही हुआ। बिग बी ने रिसेंटली पूरी दुनिया को एक साथ बर्थडे विश कर दिया और लंबा सा लॉजिक भी दिया। बिग बी ने अपने ट्विटर हैंडल पर वीडियो शेयर किया और बताया, हर 1000 साल में ऐसा एक बार होता है। बिग बी का ये ट्विटर पोस्ट तेज़ी के साथ वायरल हो गया। लोगों ने उन्हें ट्रोल करना शुरू कर दिया। कुछ लोगों ने बिग बी को मोबाइल फ़ोन से व्हाट्सएप डिलीट करने की सलाह दे दी। दरअसल लोग इसलिए भी बिग बी को ट्रोल कर रहे हैं क्योंकि कुछ दिन पहले ये मैसेज व्हाट्सएप पर वायरल हुआ था और बिग बी ने ऐसे फेक मैसेज को रीट्वीट किया, रीशेयर किया तो फैंस ने उन्हें ट्रोल कर दिया। आपको बता दें, बिग बी अपने पोस्ट में लिखते हैं, आप सभी को जन्मदिन की शुभकामनाएं, खास दिन, हर 1000 साल में एक मौका आपकी उम्र प्लस आपके जन्म का वर्ष, हर व्यक्ति 2020 है, यहाँ तक कि विशेषज्ञ इसे समझा नहीं सकते। बिग बी का जैसे ही ये पोस्ट वायरल हुआ, लोगों ने मीम शेयर करते हुए उन्हें जमकर ट्रोल किया। लोग कहने लगे, भाई आपका नॉलेज तो कमाल का है। ज़्यादातर लोग बिग बी को कहते हैं, सर इस दुर्लभ सूत्र के रहस्योद्घाटन के लिए गणित का पहला नोबेल पक्का आपको ही मिलेगा। यूज़र लिखते हैं, अगर 11 मुल्कों की पुलिस ने अपना काम कर लिया होता तो आज ये दिन नहीं देखना होता। लोग कहते हैं, अमिताभ सर अपने फ़ोन से व्हाट्सएप डिलीट करें। आपको बता दें, इससे पहले भी बिग बी फेक न्यूज़ का शिकार हो चुके हैं। बीते दिनों एक ट्वीट करके उन्होंने बताया कि जनता कर्फ्यू में बर्तन या तालियां शंख बजाने से कोरोना खत्म हो जाएगा। बिग बी को सोशल मीडिया पर ट्रोल किया गया। इसके बाद बिग बी ने बताया कि मरीज जब ठीक हो जाए तब भी उसके मल में coronavirus जिंदा रह सकता है। इस वजह से बिग बी को ट्रोल किया गया। बीते दिनों एक ट्विटर यूज़र ने एक ऑनलाइन याचिका दायर की जिसमें amitabh bachchan के मोबाइल फ़ोन से व्हाट्सएप को हटाने के लिए पिटीशन दाखिल की गई। खैर, बिग बी लगातार इन्हीं सब की वजह से ट्रोलर्स के निशाने पर हैं। NEXT9NEWS से मेघा की रिपोर्ट।